Morning, welcome to सिविलGyan. तो आज डे वन है जिसके अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं। मैंने आपको कल इन्फॉर्मेशन वीडियो बना दी थी कि हमारा ये टारगेट जो सिक्सटी डेज़ के अंदर हम लोग करने वाले हैं। तो मैंने बताया था इसमें जितने भी एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे, चाहे आपकी एमटीएस के हों, सीजीएल के हों, जीडी के हों, जो भी अभी जनवरी से जून के बीच में हुए हैं और दिसंबर दो हज़ार बाईस में हुए हैं, सबसे पहले उन्हीं क्वेश्चन को हम लोग करने वाले हैं। तो इस क्लास में आपको MIX PRACTICE SET मिलने वाला है जिसमें हम लोग जीके रहेगा, जीएस रहेगा, करंट अफेयर का कुछ टॉपिक्स रहने वाला है। आज आपकी डे वन है तो आज डे वन से आप लोग स्टार्ट कीजिए और साथ ही साथ में टारगेट हमारा जो रहेगा थर्टी आउट ऑफ फिफ्टी में से हमको लाना होगा। SSC JE 2023 में ऐसा हमारा प्लान रहेगा GK GS के लिए, इस, उस बेसिस पर हम लोग काम करने वाले हैं। और इससे पहले क्लास को मैं स्टार्ट करूं, एक बात बताना चाहता हूं, इस क्लास का तभी आपको बेनिफिट मिलेगा जब आप रोज़ाना अपने आप से भी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी इस सब पे काम करते रहोगे थोड़ा थोड़ा, चाहे आप एक घंटे ही काम करो, पर अगर आप काम करते रहोगे तभी इस क्लास का फ़ायदा मिलने वाला है। और किस हिसाब से आपको काम करना है, तो मैंने कल एक वीडियो बना दी थी कि किस हिसाब से आपको सिक्सटी डेज़ के अंदर अपना जो एसएससी जी का GK GS वाला पार्ट है, कैसे आपको रोजाना आपको कैसे क्या काम करना है, किन किन टॉपिक पे काम करना है, कैसे काम करना है, उसको बारे में मैंने बता दिया। अगर आपने उस वीडियोस को नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो का लिंक है, या आप हमारे जो है चैनल पे चले जाएंगे, वहाँ वीडियो वाले सेक्शन में आपको ये दूसरी वीडियो मिल जाएगी। इसका टेलीग्राम पे हमको हमने इसका लिंक भी भेज दिया, टेलीग्राम का चैनल का नाम है सिविलGyan लिमिटेड, वहाँ पे ज्वाइन होकर के आप देख सकते हो। तो इसको ज़रूर करना है, ठीक है, इसको अपने आप से करते रहना है और मिक्स प्रैक्टिस का जिम्मेदारी आप मुझ पर छोड़ दो। आपको लगभग एक हज़ार प्रश्नों का निचोड़ हम आपको यहाँ पे कराने वाले, जितने भी एसएससी के प्रीवियस क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी जो क्लास रहने वाली है कुछ इस तरीके से रहने वाली है। चलो देखते हैं कि इसके अंदर क्या रहेगा आपका। आज हम जो क्वेश्चन उठाए हैं वो एसएससी सीएचएसएल जो कि नौ मार्च दो हज़ार तेईस को एग्जाम हुआ था, उसके हम लोग क्वेश्चन को उठाए हैं। लगभग इसके अंदर पच्चीस क्वेश्चन होते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इन पच्चीस क्वेश्चन कौन कौन से हैं। इसमें करंट अफेयर भी है, GK GS भी है, स्टैटिक जीके का पार्ट है, सारा चीज़ में इंक्लूड आपका रहने वाला है। तो आपको घबराने की कोई बात नहीं है, आपका पूरा GK GS यहाँ पे रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। मिक्स प्रैक्टिस का बहुत ही फ़ायदा है, इसको आप जब एग्जाम देने जाओगे तब आपको देखने को मिलेगा, पर आपको ये चीज़ें डेली जो मैंने बताई उसको आपको करना पड़ेगा, तभी आपको फ़ायदा मिलना है मिक्स वाले का। चलो स्टार्ट करते हैं, बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट है, क्वेश्चन नंबर एक है। क्वेश्चन नंबर एक आपका है, वारली चित्रकला भारत के किस राज्य की लोक चित्रकला है? ठीक है, बताना है आपको कि जो वारली चित्रकला है भारत के किस राज्य की। अब ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, आप कितना भी पढ़ चित्रकला पढ़ लो, कितनी भी सारी चीज़ें पढ़ लो, लेकिन जब आप जो है क्वेश्चन करने जाते हो तो आपके क्वेश्चन नहीं बनते हैं। तो वो ज़रूरी है मिक्स क्वेश्चन। अगर ये क्वेश्चन अगर रिपीट हुए, अगर आपने पढ़ा है, आप आराम से कर लो। अभी N H P C exam हुआ था, उसमें दो क्वेश्चन आए थे, वेलांगना ऐसे फेस्टिवल करके एक फेस्टिवल और आया था। अगर आपने N H P C J का जो है अगर आप एसएससी का प्रीवियस एमटीएस का लगाए होगे तो उसमें ये क्वेश्चन आए हुए थे। तो उन्हीं ज़रूरी है कि कभी कभी रिवाइज हो जाता है चीज़ें, अगर आपको पता हो तभी आप कर पाओगे, ठीक है। तो वारली चित्रकला भारत के किस राज्य की लोक चित्रकला है? तो वारली चित्रकला आपके जो है महाराष्ट्र राज्य की लोक चित्रकला है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा राइट आंसर। आगे आप पढ़ लेते हैं महाराष्ट्र के बारे में। तो महाराष्ट्र की राजधानी क्या हो जाती है? मुंबई आपका राजधानी इसकी महाराष्ट्र की हो जाती है। आगे बात करते हैं वारली चित्रकला के बारे में। तो वारली चित्रकला जनजातीय कला का एक रूप है। देखो ये क्वेश्चन हो गया। अब क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा जानकारी अगर हम लोग पढ़ लोगे तो ये दिमाग में बन बैठा रहेगा। अगर हम ऐसे करेंगे पहला क्वेश्चन इसका आंसर ये, आगे बढ़ो, इसका क्वेश्चन ऐसा आंसर ये, तो इस तरीके से नहीं, थोड़ा बहुत उसकी जानकारी लेते चलो ताकि अगर आपके दिमाग में ये सारी चीज़ें रहेंगी तो आप आसानी से कर पाओगे। वारली चित्रकला जनजातीय कला का एक रूप है जो ज़्यादातर भारत में महाराष्ट्र में उत्तर सह्याद्री रेंज के आदिवासी लोगों द्वारा मनाई जाती है। इस श्रेणी में पालघर जिले के दहानू, तलासरी, जौहर, पालघर, मोखदा जैसे शहर शामिल हैं। इस आदिवासी कला की उत्पत्ति महाराष्ट्र में हुई थी, जहां आज भी इसका अभ्यास किया जाता है। महाराष्ट्र में वारली चित्रकला परंपरा लोक शैली के चित्रों के बेहतरीन उदाहरणों में से एक है। तो आपने देखा कि वारली चित्रकला के बारे में इतनी सारी बातें आपको और जानकारी मिली क्या रहने वाली। बस आपको याद क्या रखना है कि वारली चित्रकला, याद तो आपको ही रखना है कि वारली चित्रकला कहाँ की है, तो आपकी महाराष्ट्र की है। पर आपने इतना सारा चीज़ें पढ़, इतनी सारी चीज़ें आपने पढ़ी तो ये आपके दिमाग में स्कैन हो गया, एक प्रकार से स्टेबल हो गया कि हाँ ये सारी चीज़ें वारली चित्रकला से बातें रहने वाली है। ये आपकी कुछ इस तरीके से होती है, इनकी वारली चित्रकला दीवारों के ऊपर ऐसे पेंटिंग की जाती है। तो यहाँ पे जितनी सारी चीज़ें होती हैं इनका अलग अलग वो होता है। जैसे मान लो ये अब आपके सन को बता रहा है, ठीक है, तो इसका ऐसा प्रतीक होता है, तो ये आपकी वारली चित्रकला रहने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बिहार केसरी के नाम से। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन गलती होने के चांस होते हैं। जैसे आपने देखा बिहार केसरी, दिमाग में आ गया लाला लाजपत राय, इनको पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता था, पर बिहार केसरी क्वेश्चन पूछा है तो बिहार केसरी के नाम से किसे जाना जाता है, आपको बताना है आंसर कमेंट करके कि बिहार केसरी के नाम से किसे जाना जाता है। तो बिहार केसरी के नाम से आपको जाना जाता है वो है श्री कृष्ण सिन्हा। श्री कृष्ण सिन्हा जो थे बिहार के पहले मुख्यमंत्री थे, ये बिहार के पहले मुख्यमंत्री भी थे, ठीक है। बिहार जब आपका बना था राज्य, उसके पहले जो बिहार के पहले मुख्यमंत्री थे श्री कृष्ण सिन्हा थे, ठीक है। तो बिहार केसरी के नाम से इनको इसलिए जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर दो आपका हो जाएगा राइट आंसर। अब इनके बारे में पढ़ लेते हैं आगे। श्री कृष्ण सिन्हा बिहार के पहले मुख्यमंत्री थे, उन्हें श्री बाबू और बिहार केसरी के नाम से भी जाना जाता था। इस बात को आपको याद रखना है दोनों बातों को कि उन्हें श्री बाबू बिहार केसरी के नाम से जाना जाता है। श्री कृष्ण सिन्हा बिहार के पहले मुख्यमंत्री थे, इसी वजह से उनको बिहार केसरी भी कहा जाता है। उन्होंने उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ इकसठ तक बिहार के पहले मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया था। उन्हें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के जो पहले राष्ट्रपति थे और डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिन्हा के साथ आधुनिक बिहार के सर्वश्रेष्ठ वास्तुकारों में से एक रूप में समाहित किया गया है। उन्होंने मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का निर्वहन करते हुए बिहार के वित्त मंत्री के रूप में भी कार्य किया है। तो ये जो श्री कृष्ण सिन्हा है बिहार के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और बिहार के आपके वित्त मंत्री भी रह चुके हैं, तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। तो इसीलिए इन्हें बिहार केसरी के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो सेकंड आपका होगा यहाँ पे राइट आंसर होगा। इतनी सारी जानकारी आपने देखी। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का नाम आया है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आप जानते हो तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे भारत के पहले राष्ट्रपति थे और संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की एक पुस्तक थी, उसका क्या नाम है? इंडिया डिवाइडेड। याद रखना इंडिया डिवाइडेड है, एक है इंडिया स्ट्रगल। तो इंडिया स्ट्रगल किसकी है? तो ये है सुभाष चंद्र बोस की, ठीक है। मैं क्या राइट हूँ? हाँ यही है, इंडिया स्ट्रगल है, इंडिया डिवाइडेड है, दो पुस्तक हैं। अभी एक क्वेश्चन आपका आया था आत्मकथा, आत्मकथा जो क्वेश्चन आया था N H P S C J E में क्वेश्चन आया था, N H P S C J E में आत्मकथा जो किसकी है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वाला आंसर राइट था यहाँ पे, ठीक है। याद रखना आत्मकथा इन्हीं की जीवनी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में रहने वाली है। तो ये इतनी सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। तो ऐसा नहीं है कि आपको क्वेश्चन नहीं कराया जाएगा, आपको लेटेस्ट जो एग्जाम हुए हैं वहाँ जो चीज़ें आपको पता रहेंगी वो सारी चीज़ें आपको रिवाइज यहाँ पे होने वाली है। तो ये क्वेश्चन है आपका, एक क्वेश्चन आ चुका है यहाँ पे इकोनॉमिक्स का। फर्म है कोई, उसका जो एडेड मूल्य होता है उसकी गणना कैसे करते हैं? तो याद रखना कि फर्म के उत्पादन का जो मूल्य होता है उसमें से फर्म द्वारा प्रयुक्त मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य घटाने के बाद जो वैल्यू आती है वो फर्म का एडेड मूल्य होता है। क्या होता है? फर्म का एडेड मूल्य होता है। पढ़ लेते हैं क्या होता है फर्म। वर्धित मूल्य, जिसको हम लोग एडेड मूल्य कहते हैं, एडेड वैल्यू कहते हैं। वर्धित मूल्य जो है उस मूल्य का वर्णन करता है जो एक कंपनी उत्पादन प्रक्रिया के दौरान कच्चे माल या मध्यवर्ती वस्तुओं में जोड़ा जाता है। उत्पादन के मूल्य और मध्यवर्ती उत्पादों के मूल्य के बीच अंतर का उपयोग वर्धित मूल्य कहलाता है। वर्धित मूल्य अगर हमको निकालना होगा तो आउटपुट का मूल्य माइनस के मध्यवर्ती घटाना पड़ेगा। ये मध्यवर्ती क्या है, जो भी आपके खर्चा आया वो चीज़ें। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा कि वर्धित मूल्य वाला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर एक आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर आपका वन हो जाएगा, इसका राइट आंसर। अगला है, आगे बढ़ते हैं, रजिया। रजिया को दिल्ली सल्तनत के सिंहासन से किस वर्ष हटाया गया? अब आप गुलाम वंश तो बहुत पढ़े होंगे, दिल्ली सल्तनत के बारे में आपने पढ़ा होगा। दिल्ली सल्तनत बारह सौ छः से बारह सौ नब्बे तक गुलाम वंश, लगभग बारह सौ छः से पंद्रह सौ छब्बीस तक पूरा चला था गुलाम वंश, जिसमें गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश आता है। तो उसी में जो रजिया सुल्तान थी वो गुलाम वंश की थी और ये लगभग बारह सौ छत्तीस से आसपास बारह सौ चालीस तक जो है ये वहाँ दिल्ली सल्तनत के सिंहासन पर बैठी थी। रजिया सुल्तान दिल्ली सल्तनत पर बैठी थी। तो ये कहाँ की थी? ये आपके गुलाम वंश की थी। अच्छा, कभी कभी इनका दिल्ली सल्तनत क्रम भी पूछ लेता है, सबसे पहले कौन सा वंश आया? गुलाम वंश। फिर उसके बाद कौन सा वंश आया? खिलजी वंश आया। फिर उसके बाद कौन सा आया? तुगलक वंश आया। फिर आपका सैयद वंश, फिर आपका लोधी वंश। कभी कभी यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि गुलाम वंश कब आया, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोधी वंश। तो ये पांच वंश थे, इसको याद रखना। रजिया को दिल्ली सल्तनत के सिंहासन से किस वक्त हटाया गया था? तो बारह सौ चालीस ईस्वी में इनको हटाया गया था। इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, रजिया सुल्तान बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस ईस्वी तक, सारी बातें पढ़ लेते हैं। या गुलाम वंश की थी, क्लियर है। मध्यकालीन भारत की पहली और अंतिम महिला मुस्लिम महिला शासिका थी। क्वेश्चन पूछा जाता है भारत की पहली मुस्लिम शासिका कौन सी थी? रजिया सुल्तान थी। उसने जमालुद्दीन याकूत को घुड़सवार सेना का सर्वोच्च अधिकारी नियुक्त किया था। उसने पर्दा का त्याग दिया था और पुरुष वेश में जनता के सामने आई थी। उसने साम्राज्य को मंगोल आक्रमण से बचाया था। बारह सौ चालीस ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई थी। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। ऑप्शन नंबर बी आपको हो जाएगा राइट आंसर कि बारह सौ चालीस उसमें सिंहासन से उनको हटना पड़ा था।
दिल्ली सल्तनत के बारे में सारी बातें यहाँ मैंने नोट कर दी है कि जो राजवंश है, गुलाम वंश है, फिर खिलजी वंश है, फिर तुगलक वंश है, फिर सैयद वंश है, फिर लोधी वंश है। इनका कालक्रम भी दे रखा है, इनको याद रखना। कभी कभी क्वेश्चन इनको अरेंजमेंट में आ जाता है कि सबसे पहले कौन सा वंश आया, तो याद रखना एक ट्रिक है, वो ट्रिक है गुड़ खाए तसला में, गुड़ खाए तसला में। ये गुड़ खाए तसला में भैया क्या होता है, गा से हो गया गुलाम वंश, खा से हो गया खिलजी वंश, ता से हो गया तुगलक वंश, तसला सा से हो गया सैयद वंश, और तसला ला से क्या हो गया लोधी वंश। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो, इनका एक क्रम होता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने फुटबॉल की संस्कृति को ज़मीनी स्तर पर लाने के लिए आ, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने यह ऐसा काम किया है कि फुटबॉल को ज़मीनी स्तर पर लाने के लिए फुटबॉल फॉर ऑल लॉन्च किया है। तो फुटबॉल फॉर ऑल ऑल जो लॉन्च किया गया वो उड़ीसा सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी आपको हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, तो फुटबॉल फॉर ऑल, तो आपको पता है अभी हाल ही फुटबॉल का जो वर्ल्ड कप हुआ था यहीं पे उड़ीसा के अंदर कलिंगा स्टेडियम और राउरकेला स्टेडियम जो कि यहाँ पे यहीं पे आपका होने वाला था। अब बात आई है उड़ीसा की, तो उड़ीसा की बात कर लेते हैं। उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम क्या है, नवीन पटनायक हैं। ठीक है, नवीन पटनायक जो है उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं। ठीक है, अभी और इनके जो गवर्नर हैं वो कौन है, गणेशी लाल हैं, गणेशी लाल हैं। अच्छा, मैं एक बात बता दूं, अभी अभी हाल ही में करंट में न्यूज़ थी कि जो नवीन पटनायक हैं पूरे राज्यों में अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा टाइम से मुख्यमंत्री रहने वाले हैं, लगभग लगभग जो है दूसरे नंबर के, ये दूसरे नंबर के ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो काफ़ी समय से इनका कार्यकाल चल रहा है। इससे पहले जो है सिक्किम के कोई हैं वो रह चुके हैं, और ये लेकिन नवीन पटनायक दूसरे नंबर, अभी अभी ये अभी हाल ही में जो अगस्त की जुलाई की न्यूज़ है जिसमें नवीन पटनायक के बारे में आया था कि नवीन पटनायक काफ़ी लंबे समय से मुख्यमंत्री उड़ीसा के राज्य के हैं, जो कि दूसरे नंबर के ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो काफ़ी लंबे कार्यकाल वाले मुख्यमंत्री हैं। तो उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन, नवीन पटनायक है। गवर्नर का नाम क्या है, गणेशी लाल है। उड़ीसा का उत्कल दिवस एक होता है, उड़ीसा में एक अप्रैल को उत्कल दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और याद रखना उड़ीसा में एक है व्हीलर द्वीप, व्हीलर द्वीप का नाम अभी चेंज करके क्या कर दिया गया, एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया, इस बात को भी ध्यान रखना। तो फुटबॉल फॉर ऑल लॉन्च किसने किया है, उड़ीसा ने लॉन्च किया। इतनी सारी बातें आपने देख ली उड़ीसा के बारे में। आगे पढ़ लेते हैं कि 10 अक्टूबर 2022 को उड़ीसा के मुख्यमंत्री जो नवीन पटनायक ने फुटबॉल की संस्कृति को ज़मीनी स्तर पर लाने के लिए हर राज्य में फुटबॉल फॉर ऑल लॉन्च किया है। यह उड़ीसा में फीफा द्वारा Kalinga institute of industrial technology और Kalinga institute of social science के साथ साझेदारी में शुरू किया गया। भारत में फीफा का पहला ऐसा कार्यक्रम है जिसका उद्देश्य स्कूली बच्चों के बीच फुटबॉल को बढ़ावा देना है। ठीक है, ये सारी बातें आपकी यहाँ पे रहने वाली थी। आपने देखा फुटबॉल फॉर ऑल आपकी उड़ीसा के साथ स्थित है। झारखंड की राजधानी क्या है, रांची है। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है, भोपाल है। पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है आपका, क्या है, कोलकाता है। तो इतनी बातें आपको ध्यान रखनी है। अभी जब इनका आएगा तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। देखो राज, देखो झारखंड की अगर राजधानी आपको रांची याद है, कभी-कभी ये रीजनिंग में एनोलॉजी पूछ लेता है भाई, ठीक है, तो ये सब बातें आपको पता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से किसने यूएस ओपन 2022 का पुरुष एकल खिताब जीता है?
तो जिसने भैया अभी फ्रेंच ओपन 2023 का जीता है उसने ही फ्रेंच ओपन 2023 का, जिसने sorry Australia Open, French Open, Wimbledon Open, जिसने विंबलडन, विंबलडन ओपन 2023 का जीता है उसी ने ही आपका ये अवार्ड यूएस ओपन जीता है। तो देखो जो ग्रैंड स्लैम होते हैं वो चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। जो पहला ग्रैंड स्लैम होता है एक आपका होता है ऑस्ट्रेलिया ओपन, एक होता है आपका French Open, Australia Open, French Open, एक होता है आपका विंबलडन ओपन और सबसे लास्ट में आपका होता है यूएस ओपन। सबसे लास्ट में क्या आपका होता है यूएस ओपन आपका सबसे लास्ट, लास्ट में होता है। तो अगर हम बात करते हैं 2023 में, तो 2023 में जो ऑस्ट्रेलिया ओपन फ्रेंच ओपन जीता गया है तो याद रखना दो नाम, एक ही नाम है, नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच जो कि आपके सर्बिया के हैं, इन्होंने ही ऑस्ट्रेलिया ओपन फ्रेंच ओपन दोनों का ही मेन सिंगल खिताब जीता है। और विंबलडन ओपन अभी रिजल्ट आया है, विंबलडन ओपन का किसने जीता है, तो इसको जीता है कार्लोस अल्कराज ने जीता है 2023 वाला, ठीक है, 2023 वाला। ये मेंस की बात कर रहे हैं। अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 में ओमन का किसने जीता है, तो आर्यन सबलेंका जीती हैं। फ्रेंच में किसने जीता है, ईगा स्वेटक जीती हैं। विंबलडन में किसने जीता है, बंडारू, बंडारू करके नाम उनका है, ऐसा कुछ अजीब सा, उन्होंने जीता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको रिवाइज होनी चाहिए, तो मैंने यहाँ पर रिवाइज करा दी है। यूएस ओपन 2022 का अगर पूछा है तो कार्लोस अल्कराज होगा, जो कि फोर्थ is the right answer होगा। कार्लोस अल्कराज इसका आपका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। यूएस ओपन 2022 का खिताब है, ये 2022 का खिताब है, लेकिन अभी हाल ही में जितने सारे आपके हो गए कि 2023 लग गया है। तो देखो ये एग्ज़ाम आपका कब हुआ था, एग्ज़ाम आपका जो हुआ था, ये आपका एग्ज़ाम हुआ था, ये आपका 9 मार्च को हुआ था एग्ज़ाम। और यूएस ओपन का पूछा 2022 का, तो उस समय केवल जनवरी वाला ही हुआ था, जनवरी का नहीं पूछा। तो अगर आपका एग्ज़ाम अक्टूबर में होने वाला है तो उम्मीद है कि जनवरी जो आपका ऑस्ट्रेलिया ओपन होता है, फ्रेंच ओपन होता है, विंबलडन ओपन, इन तीनों में से क्वेश्चन बन जाए। तो ये चीज़ें आपको याद करना, रिवाइज कर लेना। बाकी कल मैं आपको एक जो है पेज फॉर्मेट दे दूंगा, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा उसका, और वहाँ पे सारी बातें आपको नोट डाउन रहेंगी according to Australian Open grand slam के बारे में। तो इसके बाद ये चीज़ें हो गई। और आप अपने बुक में आप कर सकते हो, आपके पास अगर कोई करंट अफेयर का नोट्स अगर आप सात नोट्स रखे हो तो उसके अंदर जो है आप लोग गूगल से सर्च करके ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023, फ्रेंच ओपन 2023, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं, तो नाम ऐसे अजीब व गरीब होते हैं, याद नहीं रह पाता। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ है। अगला क्वेश्चन है, अब यहाँ पे देखो कार्लोस अल्कराज के बारे में सारी कहानी इनकी जन्म कुंडली दे रखी है कि कार्लोस अल्कराज के बारे में क्या क्या चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे कार्लोस अल्कराज गार्सिया का जन्म, इनका जन्म 5 मई 2003 को हुआ था। 3 साल की उम्र में इन्होंने टेनिस खेलना शुरू कर दिया था। 2018 में 15 साल की उम्र में पेशेवर बने थे और 2020 में अल्कराज ने 16 साल की उम्र में अपना पहला एटीपी चैलेंजर खिताब जीत लिया था। कार्लोस अल्कराज ने यूएस ओपन 2022 का पुरुष एकल खिताब जीता था 2022 में। देखो सारी बातें हैं भैया, मेहनत करने वालों को कभी हार नहीं होती। अगला क्वेश्चन, फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो फीफा महिला विश्व कप 2023 की जो मेज़बानी कर रहा है वो आपका ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड देश कर रहा है। ऑस्ट्रेलिया और New Zealand, option number second is आपका राइट राइट आंसर आपका रहने वाला है।
फीफा महिला विश्व कप दो हज़ार तेईस की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? ऑस्ट्रेलिया और आपका न्यूजीलैंड कर रहा है। अगला क्वेश्चन है, अगला सारी बातें यहाँ पे पढ़ लेते हैं ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड के बारे में क्या है। तो यहाँ पे न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया 2023 फीफा महिला विश्व कप की मेजबानी करेंगे। फीफा ने अपने निर्णय की घोषणा अपनी गवर्निंग काउंसिल द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा एक वोट के बाद की थी। फुटबॉल फेडरेशन ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड फुटबॉल द्वारा प्रस्तुत संयुक्त बोली को फीफा परिषद के सदस्यों द्वारा डाले गए पैंतीस मतों में से बाईस मत प्राप्त हुए। साथ ही कोलंबियाई फुटबॉल संघ ने तेरह मत प्राप्त हुए। फीफा के फैसले का अर्थ है कि दक्षिण अमेरिका अभी भी अपने पहले महिला विश्व कप की मेजबानी का इंतजार कर रहा है, एक टूर्नामेंट जो पहली बार उन्नीस सौ इक्यानवे में खेला गया था। याद रखना न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया पहला महिला पहली जो फीफा महिला विश्व कप हो रहा था इसका उसका मेजबान रहने वाला है। फीफा के बारे में पढ़ लेते हैं। फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पे? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। इक्कीस मई उन्नीस सौ चार इसकी स्थापना होती है। इसके जो हेड हैं वो रुए सेंट होंड्रो हैं जो कि पेरिस फ्रांस के हैं। मुख्य अंग इसका फीफा कांग्रेस स्थापना का स्थान पेरिस फ्रांस में हुआ था, अर्जेंटीना में है। अर्जेंटीना की राजधानी क्या है? ब्यूनस आयर्स है। करेंसी यहाँ चलती है पेसो। फ्रांस की राजधानी है पेरिस, करेंसी यहाँ चलती है यूरो। अभी एक क्वेश्चन याद आ गया, यूरो से याद आ गया। अभी हाल ही में, अभी मतलब जनवरी दो हज़ार, जनवरी जनवरी दो हज़ार तेईस की न्यूज़ है कि हाल ही में बीसवां देश कौन बना है जिसने यूरो को अपनी मुद्रा अपनाया है? याद रखना क्रोएशिया है। क्रोएशिया क्रोएशिया जो है अभी तक उन्नीस मात्र देश है जो यूरो यूरो मुद्रा को फॉलो करते हैं, यूरो मुद्रा वहाँ चलती थी, पर अभी बीसवां देश बन गया आपका यूरो यूरो क्रोएशिया, जो कि बीस बीसवां देश बन गया जिसने यूरो मुद्रा को फॉलो किया है। ठीक है, ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। तो इस चीज़ सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। देखो जापान, चीन, जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। करेंसी यहाँ क्या चलती है? एन चलती है। चाइना की क्या है? रेनमिनबी है। करेंसी यहाँ चलती, चीन की बीजिंग चलती है, बीजिंग राजधानी है, करेंसी यहाँ रेनमिनबी चलती है। चाइना के बीच में इंडिया के बीच में एक एक्सरसाइज होती है, उसका नाम है हैंड इन हैंड, ठीक है। फ्रांस के बीच में तो होती है शक्ति होती है, एक रोड होती है, एक रोड होती है। यहाँ से भी कुछ एक्सरसाइज। अगर आप करंट अफेयर पढ़ रहे हो भाई, करंट अफेयर देखो मैं करंट अफेयर तो नहीं करा पा रहा हूँ, पर आपको करंट अफेयर पढ़ना है तो जो महत्वपूर्ण एक्सरसाइज है, ठीक है, महत्वपूर्ण एक्सरसाइज आपको उसको जरूर पढ़ लेना। महत्वपूर्ण एक्सरसाइज क्वेश्चन बनता है, जैसे कि फ्रांस के बीच में इंडिया के बीच में, फ्रांस के बीच में एक्सरसाइज होती है, शक्ति वरुण गरुड़, ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हो गई। आगे बढ़ते हैं। तो ऐसे ही क्लासेस में आपको एक्स्ट्रा चीज़ें मिलती रहेंगी, आप सुने रहोगे तो आपके एग्जाम में काफ़ी फुल हेल्पफुल रहने वाला है। खेलो इंडिया यूथ गेम का जो पाँचवां संस्करण है मध्य प्रदेश के किस शहर, कितने शहरों में होगा? तो खेलो इंडिया यूथ गेम का जो पाँचवां संस्करण है जो कि आपका होने वाला है मध्य प्रदेश के अंदर, और जो कि इसमें आठ शहरों में आयोजित किया जाएगा। तो मध्य प्रदेश के बारे में यहाँ पे है खेलो इंडिया यूथ गेम का जो फिफ्थ संस्करण आपका रहने वाला है, आठ इसमें शहरों में होने वाला है। ये पाँचवा खेलो, यहाँ पे पढ़ लेते हैं इसके बारे में कि क्या लिखा हुआ है। लिखा है पाँचवा खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 मध्य प्रदेश के आठ शहरों में होगा। केंद्रीय युवा मामलों और खेल मंत्री जो कौन है, अनुराग सिंह ठाकुर और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मामा ठाकुर उपस्थिति में नई दिल्ली में एक कार्यक्रम में इसकी घोषणा की गई। खेलो इंडिया यूथ गेम आठ स्थानों पर आयोजित आयोजित किया जाएगा। खेल आयोजन में आठ हज़ार पचास पाँच सौ से अधिक एथलीट खेल आयोजन में 8,500 से अधिक एथलीटों और खिलाड़ियों के भाग लेने की उम्मीद है। खेलो इंडिया यूथ गेम की जो शुरुआत हुई 2016 में हुई थी और अब इसने देश के युवाओं खेलों में अपना प्रदर्शन प्रतिभा दिखवाने के लिए एक महत्वपूर्ण प्रभावी अंश प्रदान किया। मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि मध्य प्रदेश अब हर क्षेत्र में अपनी श्रेष्ठता दिखा रहा है। राज्य के मुख्यमंत्री ने खेलों के अधोसंरचना में सुधार कर निशानेबाजी और जल क्रीड़ा का बड़ा अधोसंरचना तैयार किया है। तो ये सारी बातें आपकी हो गई इस क्वेश्चन से रिलेटेड कि मध्य प्रदेश में कहाँ पे हो रहा है, कि क्या क्या चीज़ें उसमें इंपॉर्टेंट है, सारी बातें मैंने बता दी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक केमिस्ट्री का क्वेश्चन है जो कि मिश्रण से होता है, कोलाइडी मिश्रण से होता है। तो पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन मिश्रण के संबंध में सही नहीं। अगर आप मिश्रण के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज रखते हैं तो आपको पता होगा कि विलयन जब बनता है उसमें दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है। विलयन के जो गौण घटक उनको विलेय कहते हैं और विलयन के प्रमुख घटक को विलायक कहते हैं। मतलब जो मेन कंपोनेंट्स होता है विलयन का, उसमें एक तो विलायक होता है, एक क्या होता है विलेय होता है। जैसे कि अगर हम कहें कि आप चीनी को पानी में घोल रहे हैं तो ऐसा तो है नहीं कि पानी घुल जाएगा। चीनी घुलती है किसके अंदर, पानी में घुलती है। तो पानी क्या कर रहा है, पानी चीनी को घुला रहा है, तो ये आपका विलायक है और जो घुलता है उसे विलेय कहते हैं। तो इस बात का ध्यान रखना। कोलाइडी कह रहा है विषमांगी मिश्रण होते हैं जिनमें कणों का आकार बड़ा होता है, यही आपका गलत है। और आंसर तो यही सही है पर गलत यही है। कह रहा है कि कौन सा सही नहीं है, तो पहला ही सही नहीं, क्योंकि कोलांडी, कोलाइडी आपके विषमांगी जो मिश्रण होते हैं उनमें कणों का आकार छोटा होता है। थोड़ा पढ़ लेते हैं विलयन के बारे में क्या होता है। विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है जिसमें एक पदार्थ को विलेय दूसरे को विलायक कहते हैं। विलेय वह पदार्थ होता है जो विलायक में घुल जाता है। जैसे मैंने कहा ना, विलेय वह पदार्थ जो विलायक में घुल जाता है, जबकि विलायक वह पदार्थ जिसमें विलेय घोला जाता है। तो विलायक विलय में बहुत कन्फ्यूजन होता है लोगों में। विलायक क्या होता है, सपोज आप पानी और चीनी से याद रख सकते हो कि पानी क्या है, पानी विलायक है, जो कि पानी क्या है विलायक, जिसमें और पानी जब विलायक है, पानी विलायक है, पानी के अंदर जब चीनी डालोगे चीनी इसके अंदर घुल जाएगी नहीं घुल जाएगी, घुल जाएगी। और जो घुल जाता है उसे विलेय कहते हैं, जो जिसमें घुल जाता है उसे विलायक कहते हैं। विलायक की भौतिक अवस्था के आधार पर विलयनों को ठोस द्रव गैसीय रूप में बांटा गया है। किसी विलयन की सांद्रता विलायक या विलयन की दी गई मात्रा में उपस्थित विलेय की मात्रा होती है। तो ध्यान रखना ये सारी चीज़ें। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? जेम्स चैडविक, याद रखना, जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। न्यूट्रॉन की खोज किसने की? जेम्स चैडविक ने की थी। अगला क्वेश्चन आपका है, जेम्स चैडविक ने एक परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन की उपस्थिति की खोज की थी। परमाणु किसी भी रासायनिक तत्व की सबसे छोटी इकाई होती है। अगला क्वेश्चन है, अब यहाँ पे सारी चीज़ें खोज करता है, यहाँ पे अस्तित्व जैसे James Chadwick, neutron, Ernest Rutherford, proton, Thomson, electron, Eugen Goldstein, नाभिक में धनावेशित कण, सारी बातें हो गई। वायु दाब के संबंध में लिखित में से कौन सा कथन सही है? तो वायु दाब के बारे में कहा जाता है वायु दाब जो आपका होता है सदैव उच्च दाब क्षेत्र से निम्न क्षेत्र दाब की ओर बढ़ता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे। अगला क्वेश्चन आपका रहने वाला है, देखो यहाँ पे वायु सदैव उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर चलती है, ऐसा इसलिए क्योंकि दाब को बराबर करने के लिए के प्रयास में वायु सदैव दबाव प्रवणता के साथ उच्च दाब क्षेत्रों से निम्न दाब की ओर चलती है। वायु की इस गति को हम पवन के रूप में अनुभव करते हैं। अगला क्वेश्चन है, धीनोधर पहाड़ियाँ किस भारतीय राज्य अगले किस प्रदेश में स्थित हैं? तो याद रखना जो धीनोधर पहाड़ियाँ हैं वो आपके कहाँ पे हैं? गुजरात राज्य में स्थित है आपके धीनोधर पहाड़ियाँ।
गुजरात के जामनगर आपका जो आपका हो जाएगा, इसका राइट आंसर होगा जामनगर। हाँ, गुजरात के जो आपका धीनोधर पहाड़ी है, याद रखना, बस इतना याद रखना कि धीनोधर जो पहाड़ियाँ कहाँ पे गुजरात राज्य में स्थित रहने वाली है। गुजरात राजधानी क्या आपकी गांधीनगर यहाँ पे रहने वाली है। अब यहाँ थोड़ा इसके बारे में पढ़ लेते हैं गुजरात के बारे में, जो धीनोधर पहाड़ियाँ आपकी हैं। यहाँ पे क्या रखा है, जो धीनोधर पहाड़ियाँ हैं भारत के गुजरात के भावनगर ज़िले में सिर्फ एक सुंदर पर्वत श्रृंखला है। ये पहाड़ियाँ गिर वन राष्ट्रीय उद्यान में स्थित हैं, जो एशियाई शेरों की आबादी के लिए जाना जाता है। पहाड़ियाँ विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों और जीवों का घर हैं और आसपास के प्रदेश को लुभावने और प्रस्तुत करती हैं। यह क्षेत्र अपने आध्यात्मिक महत्व के लिए प्रसिद्ध है, क्योंकि पहाड़ियों में और उसके आसपास कई प्राचीन मंदिर और पवित्र स्थल स्थित हैं। इसके अतिरिक्त धनोधर हिल ट्रैकिंग और साहसिक खेल के प्रति उत्साही लोगों के लिए एक लोकप्रिय गंतव्य है। इतना सारी चीज़ें आपको मत याद रखना, बस याद रखना कि दिनोधर पहाड़ियाँ कहाँ पे हैं, तो ये आपका जो है गुजरात राज्य में स्थित है और गिर राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है आपकी। अगला क्वेश्चन आपका है, यहाँ पे सारी पहाड़ी का नाम दे रखा है। जैसे अगर आप, आप क्वेश्चन पूछता है सेडल पीक कहाँ पे है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। माउंट हैरियट कहाँ पे, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। विल्सन हिल कहाँ गुजरात में है। पावागढ़ पहाड़ी कहाँ गुजरात में है। छोटा नागपुर पहाड़ कहाँ पे, झारखंड में है। विल्सन पॉइंट कहाँ पे, महाराष्ट्र में है। कलसुबाई चोटी कहाँ पे, महाराष्ट्र में। माथेरन हिल कहाँ पे, महाराष्ट्र में है। तो इन सबको आपको नोट कर लेना है और इनको बार बार रिवाइज करना ताकि अगर यहाँ से क्वेश्चन बने तो आपका गलत ना हो। तो मैंने कहा था ना कि आपको क्वेश्चन तो होगा, साथ में आपको इतनी सारी चीज़ें दी जाएंगी कि आप जो है हजम नहीं कर पाओगे। यहाँ पे देख लीजिए, भारत का पहला ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव मुंडेरा के राज्य में स्थित है। तो जो आपका मुंडेरा गांव है कहाँ पे स्थित है आपको बताना है। तो गुंडेरा मुंडेरा गांव आपका यहाँ गुजरात राज्य में स्थित है। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव मुंडेरा के राज्य में स्थित आपका गुजरात राज्य में स्थित आपका ये रहने वाला है। गुजरात की राजधानी क्या हो जाती है, गांधीनगर हो जाती है। राजस्थान आपके जयपुर हो जाती है, मध्य प्रदेश भोपाल, हिमाचल प्रदेश आपका शिमला हो जाता है। हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री बने हैं नए, उनको याद रखना गुरविंदर सिंह सुक्खू यहाँ के मुख्यमंत्री बने हैं अभी नए, तो याद रखना वो हिमाचल प्रदेश के, ठीक है। बाकी शिवराज सिंह चौहान यहाँ के है ही हैं, अशोक गहलोत कलराज मिश्रा आपको पता ही है, ठीक है, सारी बातें, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आंसर जो आपका हो जाएगा वो राइट आंसर होगा आपका हो जाएगा गुजरात, ऑप्शन नंबर दो आपका हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। अगले क्वेश्चन तक बढ़ते हैं, यहाँ पे पढ़ लीजिए थोड़ा बहुत कि भारत का पहला ट्वेंटी फोर इंटू सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव मुंडेरा गुजरात राज्य में स्थित है। यह गांव अपने सूर्य मंदिर के लिए प्रसिद्ध है जो कि यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल है। गांव में स्थापित सौर ऊर्जा जो संयंत्र है पूरे गांव की ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त बिजली उत्पन्न करता है, जिससे यह बिजली के मामले में आत्मनिर्भर हो जाता है। मुख्यमंत्री सहाय योजना गुजरात सरकार के द्वारा ही शुरू की गई एक योजना है जो कि नवीकरणीय ऊर्जा के उपयोग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से संबंधित है ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर। इतनी सारी बातें आपको याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कर्नाटकी संगीत कहाँ तक सीमित है? तो याद रखना इसको रटने वाला क्वेश्चन है। कर्नाटकी संगीत कर्नाटक में है, आंध्र प्रदेश में है, तमिलनाडु में है, केरल में। मतलब ये जो आपका इस वाला एरिया है यहाँ पे आपका कर्नाटकी संगीत है। जैसे कि आपको पता है केरला है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, आपका जो कर्नाटक वाला रीजन है। तो यहाँ पे इन चार स्टेट में आपका जो है ये सारी चीज़ें कर्नाटक संगीत प्रसिद्ध है।
कर्नाटकी संगीत भारतीय शास्त्रीय संगीत के रूपों में से एक है, दक्षिण भारत की है, आंध्र प्रदेश में है, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल राज्यों तक ही सीमित है, जबकि देश के बाकी हिस्सों का शास्त्रीय संगीत हिंदुस्तानी के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? अभी अभी इकोनॉमी का क्वेश्चन है, तो आप देख रहे हो ना कि आपको इसी के अंदर हिस्ट्री मिल रही है, पॉलिटी मिल रही है, जियोग्राफी मिल रही है, स्टैटिक जीके मिल रही है, मॉडर्न हिस्ट्री मिल रही है, सारी चीज़ें आपको इसी मिक्स जीएस में मिल जा रही है। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप रोजाना अगर अपने आप से भी कर पा रहे हो ठीक है, अगर नहीं कर पा रहे हो तो आप इस वीडियो के माध्यम से मिक्स प्रैक्टिस क्वेश्चन एक जरूर लगाइए, ताकि आपको मालूम पड़े कि आप जो पढ़ रहे हो आपके लिए कितना फ़ायदेमंद है। आप पढ़ तो रहे हो जीएस, लेकिन वो आपका बेसिक स्ट्रांग करेगा, लेकिन जो एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन होंगे वो आपको यहीं से मिलेंगे। कौन सा कथन गलत है? तो आपको बता दूं जानकारी के लिए, इस कथन जो हो गलत है वो आपका पहला गलत है, क्योंकि औद्योगिक प्रतिभूति बाजार को गिल्ट एज बाजार के रूप में ज़्यादा थोड़ा पढ़ लेते हैं ये क्या चीज़ें हैं, क्योंकि इकोनॉमी हम लोग पढ़े नहीं होते तो ध्यान में नहीं रहता, उन सारी चीज़ें पढ़ लेते हैं, जान जाते हैं क्या चीज़ें हैं। देखो आपने देखा कि नहीं, औद्योगिक जो प्रतिभूति बाजार है उसको आमतौर पर गिल्ट एज बाजार के रूप में नहीं जाना जाता है। ऐसा क्यों? जो गिल्ट एज मार्केट होती है, जिसे हम लोग गिल्ट मार्केट के रूप में भी जाना जाता है, यूनाइटेड किंगडम में सरकारी बॉन्ड के लिए बाजार को संदर्भित करता है। इन बॉन्डों का कम जोखिम वाला निवेश माना जाता है क्योंकि वे यूके द्वारा सरकार द्वारा समर्थित और इसलिए उन्हें गिल्ट एज निवेश के रूप में भी देखा जाता है। तो ये जो एक बॉन्ड होता है उस बॉन्ड को जो संदर्भित करता है वही आपका होता है गिल्ट एज बॉन्ड। दूसरी ओर औद्योगिक प्रतिभूति बाजार उस बाजार को संदर्भित करता है जहां औद्योगिक प्रतिभूतियों का कारोबार होता है। इन प्रतिभूतियों में औद्योगिक क्षेत्र की कंपनियों द्वारा जारी स्टॉक, शेयर और अन्य निवेश उत्पाद शामिल हैं। इस बाजार को आमतौर पर शेयर बाजार या इक्विटी बाजार के रूप में भी जाना जाता है। तो औद्योगिक जो प्रतिभूति बाजार है उसको हम लोग इक्विटी बाजार के रूप में भी जानने जाते हैं, जबकि गिल्ट एज बाजार और औद्योगिक प्रतिभूति बाजार दोनों ही वित्तीय प्रणाली के महत्वपूर्ण अंग हैं। वे अलग-अलग निवेश उत्पादों और विशेषताओं के साथ-साथ अलग-अलग बाजार होते हैं। तो याद रखना, द्वितीयक बाजार पूर्व में जारी प्रतिभूतियों की बिक्री और खरीद बाजार, ये तो बिल्कुल सही है। आरबीआई अपने ओपन मार्केट ऑपरेशंस के जरिए गिल्ट एज मार्केट में प्रमुख भूमिका निभा सकता है, सही बात है। प्राथमिक बाजार को नए निगम बाजार के रूप में भी जाना जाता है। इसमें गलत कौन है? पहला ही गलत है, मतलब पहले ही आपका आंसर सही हो जाएगा। तो इतनी सारी बातें आपने सीखी, उम्मीद करता हूँ कुछ ना कुछ दिमाग में रहा होगा, गिल्ट एज बाजार के बारे में दिमाग में घुस गया होगा। कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर जाती है? ध्यान रखना, कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर जाती है। तो कर्क रेखा अगर भारत के आठ राज्यों से होकर जाती है उसमें पंजाब नहीं आता, महाराष्ट्र नहीं आता, छत्तीसगढ़ आपका आता है, केरला भी आपका नहीं आता। तो याद रखना, देखो कभी-कभी अगर आपको ये फिगर, ये आपके इंडियन मैप है, ठीक है, आपका इंडिया का मैप है ऐसे, तो आपको पता है जो कर्क रेखा जाती है यहाँ से होकर जाती है, यहाँ से ऐसे आठ राज्यों से होकर जाती है, मतलब ये मैं तो ऊपर बता दिया, त्रिपुरा मिजोरम से होकर यहाँ पे जाती है, और आपका यहाँ पे झारखंड, और यहाँ पे देखो इधर से बताऊँ, गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया। गुजरात राजस्थान में बहुत छोटा ही होता है पर वो जाती है गुजरात, राजस्थान से भी गुजरात हो जाती है, राजस्थान हो जाती है आपकी, फिर मध्य प्रदेश, फिर आपका जो है छत्तीसगढ़, फिर आपका झारखंड, फिर आपका वेस्ट बंगाल, फिर त्रिपुरा, आपका मिजोरम, जो त्रिपुरा यहाँ पे होता है जो कि तीनों बंगाल से घिरा होता है, त्रिपुरा मिजोरम, इन आठ राज्यों से होकर जाते हैं। इसमें केरला ये सब नहीं होगा, बाकी छत्तीसगढ़ आपका ऑप्शन होगा। ऑप्शन थर्ड आपका हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आपका है, यहाँ सारी बातें दे रखी हैं कर्क रेखा के बारे में कि कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर जाती है, कर्क रेखा की एक काल्पनिक रेखा है, कर्क रेखा मैक्सिको, बहामास, मिस्र, सऊदी अरबिया, भारत और चीन से कई अन्य देशों से भी होकर गुजरती है। ठीक है, इतनी सारी बातें। निम्नलिखित में से किस फिल्म को 2022 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म लोकप्रिय संसद लोकप्रिय पसंद का फिल्म फेयर दिया गया था 2022 में? तो शेरशाह को दिया गया था। ऑप्शन थर्ड इसका हो जाएगा आपका राइट आंसर। अब यहाँ पे फिल्म फेयर अवार्ड 2022 वाला जो विजेता थे, सर्वश्रेष्ठ फिल्म को याद रखना शेरशाह थे, निर्देशक में विष्णुवर्धन याद रखना, अभिनेता में आपको रणवीर सिंह याद रखना है, अभिनेत्री में कृति सेनन को याद रखना है, बाकी कुछ नहीं याद रखना है। सहायक अभिनेता पंकज त्रिपाठी याद रख लेना, बाकी कुछ नहीं आपको। अगला क्वेश्चन है आपका क्षोभ मंडल की ऊंचाई। आपको पता है कि जो हमारा एटमॉस्फेयर उसको पांच भागों में बांटा गया, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, अयन मंडल, बहिर्मंडल। ये आपके पांच मंडल होते हैं और इसकी जो मंडल की जो ऊंचाई होती है वो आपकी तेरह किलोमीटर होती है। आधार से तेरह किलोमीटर तक की ऊंचाई थी, तेरह चौदह किलोमीटर की ऊंचाई आपका क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई मानी जाती है। क्षोभ मंडल पृथ्वी की की वायुमंडल की सबसे निचली परत होती है जो सतह से लगभग सात से बारह किलोमीटर की औसत ऊंचाई तक फैली हुई है। क्षोभ मंडल की ऊंचाई स्थान, मौसम और मौसम की स्थिति के आधार पर भिन्न होती है। हालांकि क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई जो होती है लगभग ग्यारह किलोमीटर ली जाती है। किस वर्ष महात्मा गांधी ने किसानों के समर्थन में गुजरात के खेड़ा जिले में सत्याग्रह किया था? तो ये वो दिन था उन्नीस सौ अट्ठारह। उन्नीस सौ अट्ठारह में महात्मा गांधी ने क्या किया था? गुजरात के खेड़ा जिले में सत्याग्रह आंदोलन का किया था। उन्नीस सौ उन्नीस में क्या हुआ था? नौ जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस में आपको पता है रोलेट एक्ट आया था, रोलेट रोलेट एक्ट पास हुआ था। उन्नीस सौ उन्नीस में ही जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है। और महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से वापस कब उन्नीस सौ पंद्रह में ही वापस आ गए थे, तो इसीलिए सात जनवरी को हम लोग प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं, उन्नीस सौ पंद्रह में ही आ गए थे, ठीक है। असहयोग आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ बीस में हो चुकी थी, ठीक है। ये सारी बातें आपको ध्यान रखना है। तो किस वर्ष महात्मा गांधी ने किसानों के समर्थन में गुजरात के खेड़ा में सत्याग्रह आंदोलन किया है? तो वो किया था उन्नीस सौ अट्ठारह में। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर रहने वाला है। महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ अट्ठारह में गुजरात के खेड़ा जिले में सत्याग्रह किया था। सत्याग्रह किसानों के समर्थन में एक अहिंसक प्रतिरोध आंदोलन था जो ब्रिटिश सरकार की दमनकारी नीतियों, विशेष रूप से किसानों पर लगाए गए उच्च करों के कारण भारी कठिनाइयों का सामना कर रहे थे। सत्याग्रह अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने में सफल रहा। इसने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में महात्मा गांधी के नेतृत्व को साबित करने में मदद की। बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है, option number D is right answer. अगला क्वेश्चन आपका है, एक कंप्यूटर कंप्यूटर का क्वेश्चन आया हुआ था एस एस में, मैंने सोचा आपको इसको भी डाल देता हूँ ताकि अगर एग्जाम में आए तो आप कर पाओ। हब है, रूटर है, रिपीटर है, ये सब आपके कंप्यूटर के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होते हैं। पर यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है कि जो रूटर, जो आपका रिपीटर होता है, वो क्या करता है, रिपीटर एक इलेक्ट्रॉनिक ऐसा उपकरण है जो कि कमज़ोर डेटा को लेता है और उसे बूस्ट कर करके उसे पुनः उत्पन्न करता है। मतलब किसी एरिया में मान लो बहुत कमज़ोर वीकनेस आ रहा है तो वहाँ पे रिपीटर क्या करता है, उसको बूस्ट कर देता है। रिपीटर एक उपकरण है जो एक संकेत प्राप्त करता है और इसे बढ़ाता है और फिर इसकी सीमा या पहुंच बढ़ाने के लिए इसे फिर से प्रसारित करता है। रिपीटर आमतौर पर दूरसंचार और प्रसारण में सिग्नल के कवरेज क्षेत्र को बढ़ाने के लिए या विषम बाधाओं या कमजोर सिग्नल क्षेत्र वाले क्षेत्रों में यूज किया जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस पादप जगत में पौधों को शैवाल के रूप में जाना जाता है? तो आपका थैलोफाइटा होता है, जिसको हम लोग शैवाल के रूप में भी जानते हैं। सारी बातें यहाँ पे हमने और भी लिख दी हैं। ठीक है, और आज थर्टी मिनट से ज़्यादा क्लास हो गई है, मैंने सोचा थर्टी मिनट से ज़्यादा आपकी क्लास ना हो तो थर्टी मिनट एबव हो रही है, इसलिए इसको थोड़ा हम नहीं कर पा रहे हैं इसको ज़्यादा एक्सप्लेन, तो आप लोग इसको देख सकते हो। बाकी एक दो क्वेश्चन और बचे हैं। एम एस एक्सेल तीन सौ पैंसठ में ओपन वर्कबुक को बंद करने के लिए निम्नलिखित किस शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? तो शॉर्टकट आपका कंट्रोल प्लस डब्लू होता है। यहाँ पे सारी शॉर्टकट्स हैं, एक बार आप इनको देख लीजिएगा और जो इंपॉर्टेंट है आप उसको एक बार रिवाइज कर लीजिए, एक बार इनको पढ़ लीजिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, लिखिए में किस शहर ने दो हज़ार बाईस में लगातार छठवीं बार भारत के सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार जीता है? तो आपका इंदौर, ऑप्शन नंबर फोर आपका हो जाएगा राइट आंसर। तो ये सारी चीज़ें आपकी थी। तो आज की क्लास में हमने S S C C H S L के में जो आपके क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन थे, लगभग 25 क्वेश्चन वहाँ पे आते हैं, तो मैंने उन 25 क्वेश्चन को डिस्कस किया। इसमें आपकी हिस्ट्री भी थी, पॉलिटी भी थी, ज्योग्राफी भी थी और आपका इकोनॉमी भी थी। ठीक है, ये सारे हमने क्वेश्चन डिस्कस किया। एक दो क्वेश्चन शायद छूट गया, उसको हम देख लेते हैं। एक दो क्वेश्चन छूट छूट गया, उसको हम लोग देख लेते हैं, शुरुआत में मिल जाएगा वो क्वेश्चन। हाँ, ये क्वेश्चन क्वेश्चन था, हाँ ये क्वेश्चन था, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ से कि देखो एक होता है पॉलिटी में, आप लोग अगर आपने रिवाइज नहीं किया तो आप लोग रिवाइज कर लेना। एक, एक टॉपिक है पॉलिटी का, संविधान के स्रोत, उसको एक बार पढ़ लेना। कनाडा के संविधान में क्या लिया गया, तो सर्वोच्च न्यायालय का सलाहकार जो क्षेत्राधिकार है वो सब कनाडा के संविधान से लिया गया है। यहाँ देख लो, कनाडा के संविधान से सर्वोच्च न्यायालय का सलाहकार लिया गया है। एक मजबूत केंद्र संघीय व्यवस्था ली गई है और सिर्फ शक्तियाँ केंद्र में निहित है नहीं, राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति ये भी आपके कनाडा के संविधान से लिया गया है। अब यहाँ देखो अमेरिका, अमेरिका से क्या क्या चीज़ ली गई, मौलिक अधिकार, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायिक समीक्षा, राष्ट्रपति पर महाभियोग, सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के उपाध्यक्ष पद का पद, ब्रिटेन से संसदीय अधिकार, कानून का शासन, विधायी प्रक्रिया, एकल नागरिकता, कैबिनेट प्रणाली, संसदीय विशेषाधिकार, संसदीय प्रणाली, विशेषाधिकार संबंधी, ये सारी चीज़ें आपको ब्रिटेन से ली गई हैं। आयरिश से क्या ली गई हैं, रूस सोवियत संघ से मौलिक कर्तव्य लिया गया है, दक्षिण अफ्रीका संविधान संशोधन की प्रक्रिया, राष्ट्रपति सदस्यों का चुनाव, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से लिया गया है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी, मैंने ये पॉलिटी क्वेश्चन वहाँ पे आगे डाल दिया था। ठीक है, तो सारी चीज़ रहने वाली। एक क्वेश्चन और था, एक क्वेश्चन था भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख है कि बाहरी आक्रमण और आंतरिक गड़बड़ी के खिलाफ राज्यों की रक्षा करना केंद्र सरकार का कर्तव्य है, तो आर्टिकल नंबर 355 है। तो इसी के साथ आप इसको पढ़ लीजिएगा, इसी के आप इसको पढ़ लीजिएगा, इसी के साथ आपको जो है बस इतना चीज़ें, ठीक है। आज पहला दिन था, क्लास बताइए कमेंट करके कैसी क्लास लगी। ऑफलाइन कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि क्लास आज की कैसे लगी, यह तरीका सही है या गलत है, क्या आपको समझ में आ रहा है नहीं, आप ज़रूर आज ऑफलाइन करके बताइएगा। अदरवाइज़ मेहनत करना फिर बेकार ही जाएगा, अगर आपको फ़ायदा नहीं होगा इसका तो आप मेहनत नहीं कर सकते। तो ठीक है, क्लास बताइए गया कमेंट करके कि हाँ क्लास कैसी लगी। तो इसी के साथ वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत।